दोस्तों आज इस वीडियो में यार हम लोग रिव्यू करने वाले हैं Redmi Note 12 का जो कि एक 5G स्मार्ट फोन है ये फोन आप लोगों को 18,000 रुपीज के रेंज में देखने को मिल जाता है 4GB, 128GB वाला वेरियंट और 6GB, 128GB वाला वेरियंट आप लोगों को 20,000 के रेंज में देखने को मिलता है इसमें आप लोगों को तीन कलर देखने को मिल जाते हैं ग्रीन, ब्लैक और ब्लू ये जो मेरे पास है ये ब्लू कलर में है तो आप लोग इसे देख सकते हैं काफी प्यारा पीछे का लुक काफी अच्छा है बात कर लें इसके डिस्पले की तो यहाँ पर आप लोगो 6.67 इंच का Full HD Plus Super AMOLED डिस्पले मिल जाता है नीचे क्योर आप लोगो को Charging Port, Speaker और Noise Cancellations के लिए माइक मिल जाता है साइड में आप लोगों को Power Button जो की Fingerprint का भी काम करता है और Volume Up and On Button साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगो SIM Slots मिल जाता है जिसमें आप लोग 2 SIM आराम से लगा सकते हो और Expand अगर सकते हो Memory Card लगा के 1 TB तक भी तो काफी इस ही है, काफी ही चम चमाता हुआ Color इसका काफी पसंद आया मुझे Camera की अगर बात कर लें तो यहाँ पर आप लोगों को 48 Megapixel का Main Camera मिल जाता है 8 Megapixel का Ultra Wide है और 2 Megapixel का Macro Camera है और LED Flash के साथ में आता है Front में आप लोगों को 13 Megapixel का Camera मिल जाता है अगर आप लोगों इसके Chipset की बात कर लें तो यहाँ पर आप लोगों को Snapdragon 4 Gen 1 वाला प्रोसेसर देखने को मिल जाता है Out of the Bucks MIUI 13 Android 12 के सपोर्ट के साथ में आता है तो यहाँ पर आप लोगों देख सकते हैं Android 12 मिलता है हाला कि इसी के competitor में भाई आप लोगों को कुछ जो है Android 13 का भी सपोर्ट दे रहे हैं बट यहाँ पर आप लोगों को Android 12 का सपोर्ट मिल रहा है यह स्मार्टफोन का डिस्प्ले मुझे यार काफी सही लगा बैटरी के अगर बात कर लें तो 5000 mAh की जो है वो आप लोगों को बैटरी मिल जाती है तो यहाँ पर मुझे कोई भी लैग या कोई भी इशूस ऐसा देखने को नहीं मिला है यहाँ पर आप लोगों को सारे सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं इस फोन में आपको दो Android अपडेट्स और 4-year security अपडेट्स आपको देखने को मिलेंगे चलिए camera quality को टेस्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर भाई camera जो है इसका मुझे ठीक ठाक लगा और main camera के अगर बात करने को पर असलिन तो मुझे काफी सही लगा यहाँ पर आप लोगों को 48 megapixel का main camera मिल जाता है F1.8 aperture के साथ में और 8 megapixel का ultra wide camera है 2.2 aperture के साथ में और 2 megapixel का macro camera है जो की F2.4 aperture के साथ में आता है यहाँ पर आप लोग slow motions video 720p में 120 fps पर शूट कर सकते हैं साथी साथ video resolutions की normal बात करें तो 1080p 30 fps तक आप लोग इसमें शूट कर सकते हैं और ultra wide में अगर आप लोग shoot करना चाते हैं तो 1080p 30 fps पर आप लोग आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं पैनोरेमा मोड प्रो मोड भी आप लोगों को देखने को मिल जाता है नाइट मोड भी देखने को मिल जाता है तो back camera personally यहार मुझे काफी सही लगा front camera से भी आप लोग 1080p 30 fps पर video recording कर सकते हो design और build quality यार इसका मुझे काफी सही लगा Corning Gorilla Glass 3 की protection इसमें देखने को मिल जाती है splash and dust resistance भी है IP53 मतलब हलके फुल के पानी के छीटे यह जहल सकता है उतना जादा नहीं 48 mega pixel से काफी अची photos भी यहाँ पर निकल रही है refresh rate की बात करें तो 120 Hz का refresh rate इस phone में देखने को मिल जाता है मुझे यार कहीं पर भी कोई भी lag या issue नहीं मिला है और इसका जो software है वो काफी clean है और UI भी काफी ठीक ठाक है हलाकि कुछ applications इसमें आपको देखने को मिल जाते है यह photo samples है जो मैंने इसी के back camera से लिया है और एक और भी sample है यह वाला तो यह भी मैंने back camera से लिया है मैंने focus कहीं और करके जो है इसमें कोशिश किये लेने की तो काफी अच्छी photos आई है तो यह smartphone personally मुझे काफी ठीक ठाक लगा है और अगर 18000 के range में आप लोग एक 5G smartphone लेना चाते हो तो अगर आप लोग इस range में एक smartphone देखना चाते हो तो यह smartphone आप लोग consider कर सकते हो 5000 mAh की बैटरी होने के कारण यार यह मुझे full one day का backup दे दता है सारे uses के साथ में एक दिन का backup आप मुझे अराम से मिल जाता है गेमिंग की बात कर लें तो नॉर्मल गेमिंग आप लोग काफी असानी से कर सकते हैं कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी आई होप कि यह वीडियो आप लोगों को अच्छे लगी होगी वीडियो अच्छे लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा